नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है मूली के पत्ते खाएँ और कई बीमारियों को दूर भगाएँ। यूँ तो सलाद में मूली बहुत पसंद की जाती है, लेकिन इसके पराठे और सब्जी के कद्रदानों की भी कमी नहीं है दोस्तों। मूली में chlorine, phosphorus, sodium, magnesium, vitamin A, B और सी भी होता है। पेट और मूत्र विकार के अलावा यह अन्य कई लाभ भी पहुंचाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बेकार समझकर फेंके जाने वाले मूली के पत्ते भी आपको कई तरह की बीमारियों से बचा सकते हैं? तो आइए आज हम इसी बारे में जानते हैं। मूली के पत्तों में मूली की तुलना में कहीं अधिक पोषक तत्व होते हैं। यह हमें पोषक तत्व से युक्त डाइट और iron, calcium, folic acid, vitamin C और फास्फोरस जैसे शारीरिक कार्यों के लिए आवश्यक कई महत्वपूर्ण मिनरल प्रदान करता है। मूली के पत्ती में मूली की तुलना में अधिक फाइबर होता है। फाइबर पाचन क्रिया में मदद के लिए जाना जाता है। मूली के पत्ते कब्ज और पेट की समस्या को दूर करने में मदद करते हैं। पेट में गैस बनती है तो मूली के पत्ते के रस में नींबू का रस मिलाकर पीने से तुरंत लाभ मिलता है। मूली के पत्तों में मौजूद अधिक आयरन थकान को दूर करने में मदद करता है। मूली के पत्तों में मिनरल जैसे आयरन और फास्फोरस रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करते हैं। साथ ही इसमें आवश्यक मिनरल जैसे विटामिन सी, ए और थायमीन मौजूद होते हैं, जो थकान को दूर करने में मदद करते हैं। मूली के पत्तों में आयरन की अधिक मात्रा के कारण एनीमिया या कम हीमोग्लोबिन से ग्रस्त लोगों को मूली के पत्ते का सेवन करना चाहिए। दोस्तों, मूली के पत्ते दर्दनाक पाइल्स का इलाज करने में मदद करते हैं। एंटीबैक्टीरियल गुणों के कारण मूली के पत्ते सूजन और दर्द को कम करने में मदद करते हैं। मूली के पत्तों का पाउडर बनाकर इसमें उसी मात्रा में चीनी और थोड़ा सा पानी मिलाकर पेस्ट बना लें। फिर इस पेस्ट को सूजन वाली जगह पर लगा लें। थोड़े दिन इस उपाय को लगातार करने से समस्या दूर हो जाती है। दोस्तों, मूली में एंथोकाइनिन होता है जो कि दिल के रोगों से दूर करता है। इसे खाने से शरीर से विषैले तत्व कम होते हैं और त्वचा में निखार आता है। मूली के पत्ते का रस एक प्राकृतिक मूत्रवर्धक है। मूली के पत्तों में सोडियम होता है जो हमारे शरीर में नमक की कमी को पूरा करता है। मूली के पत्तों में फास्फोरस होता है, इसीलिए भोजन के साथ सेवन करने से बालों का असमय गिरना बंद हो जाता है। मूली के पत्तों को धोकर मिक्सी में पीस लें, फिर इन्हें छानकर रस निकाल लें और मिश्री मिला लें। इस मिश्रण को रोज़ाना पीने से पीलिया रोग में आराम मिलता है दोस्तों। तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि आप मूली के पत्ते का इस्तेमाल करके कितनी बीमारियों को दूर भगा सकते हैं। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।